धीरे धीरे Siddharth Shukla और Rashmi Desai के बीच हुए विवाद से पर्दा उठ रहा है। बीते दिनों आपकी अदालत के दौरान सिद्धार्थ और रश्मि ने अपने बिगड़े रिश्तों का सच बताया। सिद्धार्थ ने गुरुवार के एपिसोड में बताया कि कैसे उनकी और रश्मि की दोस्ती टूटी। सिद्धार्थ ने बताया कि उन्हें पहले Rashmi Desai बेहद अच्छी लगती थीं। सीरियल दिल से दिल तक के सेट पर शुरुआत में दोनों की बातें नहीं होती थी। सिद्धार्थ ने कहा, एक आर्टिकल में छपा जिसमें बताया गया कि मैं सेट पर कितनी परेशानी क्रिएट करता हूं, जिसके बाद रश्मि से मेरी रंजिश बढ़ी, मगर बाद में हमारी दोस्ती हो गई। लेकिन बीच में कुछ ऐसी बातें हुई कि हमारी दोस्ती में फिर से दरार पड़ गई। रश्मि और मेरी जो आखिरी फोन कॉल हुई थी उसमें हमारा काफी झगड़ा हुआ था। सिद्धार्थ ने बताया, मैं नहीं चाहता था कभी हम मिले तो एक दूसरे को नजरअंदाज करें, इसलिए मैं Rashmi Desai से सब कुछ क्लियर करना चाहता था। उस दौरान मेरी आरती सिंह से काफी अच्छी दोस्ती थी। मैंने आरती को कहा कि मुझे Rashmi Desai से एक बार बात करनी है, चीजें क्लियर करनी है। आरती ने रश्मि को फोन कर मिलने को कहा, लेकिन आरती की जगह मैं रश्मि से मिलने पहुंचा था। इस दौरान मैंने हमारे बीच बातें हुई उसे लेकर सॉरी कहा और रश्मि ने भी मुझे प्यार से रिस्पॉन्स दिया था।